So hello everyone, welcome back to Oliveboard Agri Coaching. और आज का जो सेशन होने वाला है it's going to be very very important for your IBPS AFO exam, जो कि है इस 28 तारीख को। Now why this is important, एक ही वीडियो है और पूरा हम जितना भी एग्रीकल्चर का सिलेबस है उसका रिवीजन करने वाले हैं। So revision series for AFO, and if you see the content आपको पता लग जाएगा what I am talking about, ठीक है। सो लेट्स बिगिन। हमारे जो टॉपिक्स हम कवर करने वाले हैं, पहले हम कवर करने वाले हैं father of all the disciplines, जितने भी एग्रीकल्चर के। अब ये एएफओ में बहुत बार कभी कभार पूछा जाता है, जरूरी नहीं है कि just father of various disciplines पूछे, they can also ask you that which are the important personalities related to that discipline, ठीक है। तो इसीलिए ये पहले देखेंगे। Second is crop table. Crop table सबसे लास्ट देखेंगे, इसीलिए ये वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा। Crop table in the sense मैं क्या कह रहा हूं मैं आपको बताता हूं, ताकि आप टोटली देख पाओ कि हमने एक्चुअली किया क्या है, ठीक है। सो इफ यू सी, बहुत सारे स्टूडेंट्स की डिमांड होती है कि सर एक ही शीट पे क्या हम, can we on one sheet only plot what are the different crops, what are the different diseases, what are the different nutrient deficiency diseases, and what are the chemicals which are used. And for all those students, this whatever you were asking, that is really very very true. तो यहाँ पर आप देख सकते हो this is the sheet. पहले सेक्शन में क्रॉप, ओरिजिन, एडिबल पार्ट, ये सारी लिखी चीजें लिखी गई है। सेकंड में botanical name and family name, then soil, climate, varieties, propagation method क्या है, सीड रेट कितना है, स्पेसिंग कितनी है, प्लांटिंग सीजन कौन सा कौन सा है, फर्टिलाइजर डोसेज कितना है, हार्वेस्टिंग पीरियड कितना है, यील्ड कितनी होनी चाहिए, पेस्ट कौन से कौन से इसको इन्फेस्ट करते हैं, डिसीजेस कौन से कौन से है, एंड फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर्स कौन से है, और मैच्योरिटी इंडेक्स कितना है। सारी चीजें एक ही बॉक्स में प्लॉट कर दी गई है। If you can't see, I will zoom it for you ताकि आप देख सको, ठीक है। तो crop origin, botanical name, soil, climate, variety, propagation, seed rate, fertilizer dosage, yield. और ये हमने बस पांच क्रॉप का नहीं किया है, ठीक है। We have not done this for only five crops, हमने ये किया है ऑलमोस्ट जितने भी एएफओ के इंपॉर्टेंट क्रॉप्स है उन सब के लिए हमने ये कवर किया है। सो, ये सबसे एंड में डिस्कस करेंगे। अब पूरा क्लास आपको वेट करना पड़ेगा, तो stay tune till the end, बहुत मजा आने वाला है। So then we will be discussing about, हम क्या डिस्कस करेंगे उसके बाद, average composition of milk in different mammals, oestrus cycle और जितनी भी एनिमल्स जो डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स या फिर लाइव स्टॉक है उनसे रिलेटेड जो भी टर्म्स है वो देखेंगे। थोड़ा सा इंडियन एग्जॉटिक काउज के बारे में भी डिस्कस करेंगे, एंड दैट्स इट। सो पहले हम हमारा डिस्कशन स्टार्ट करते हैं फादर ऑफ वेरियस डिसिप्लिन्स, ठीक है। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, मैं बस यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पर आपको बताऊंगा जो आपको याद रखनी है। Father of agronomy Peter de Renzi, ठीक है। Koppen, he has given the Classification of climate, climatology में जाओगे तो कोपेन्स क्लासिफिकेशन है, इसलिए उसको फादर ऑफ एग्रो क्लाइमेटोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद ए आई ए रामदास एंड डी एन वालिया दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है, father of Indian agro agro climatology और दूसरे है फादर ऑफ एग्रोमीट्रियोलॉजी, कौन है? D N Walia. Justus von Liebig, ये आपको पता ही होगा, फादर ऑफ एग्रीकल्चरल केमिस्ट्री, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट है Lipman and N G Daston. Daston ने एक्चुअली दिया है फादर ऑफ इरिगेशन एग्रोनॉमी, ये डेस्टेन ने दिया है। एरिस्टोटल आप जानते होंगे, फादर ऑफ बायोलॉजी, तो इतना आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। Theophrastus father of botany and Leeuwenhoek is the father of bacteriology. Next आगे अगर हम बढ़ते हैं, रॉबर्ट हुक आपको पता होगा, फादर ऑफ साइटोलॉजी। साइटोलॉजी क्या होता है? सेल्स के बारे में, ठीक है। देन इसके बाद कोरेंस और निकोलसन दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है। This father of cyclo cytoplasmic inheritance and cooperative movement in India, father कौन है? एफ निकोलसन। ये याद रखना, this is very very important, ठीक है। इसके बाद फादर ऑफ इकोनॉमिक इकोलॉजी भी एम एस स्वामीनाथन है, फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन भी एम एस स्वामीनाथन है। एम एस स्वामीनाथन से रिलेटेड इस वाले 2023 एएफओ में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्यों? क्योंकि इसी साल एम एस स्वामीनाथन पास्ट अवे, ठीक है। सीमन एंड नैप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, सीमन नैप लीगन्स, ये एक्सटेंशन एजुकेशन और खास करके एग्रीकल्चर एक्सटेंशन एजुकेशन मूवमेंट के तीन इंपॉर्टेंट नाम है, ठीक है। Other than that yes, forest pathology Robert Herring important है, Louis Pasteur father of fermentation ये भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगर आप देखते हो तो यहां पर ग्रीन रेवोल्यूशन फादर हमने ऑलरेडी डिस्कस किया। The father of golden revolution in India कौन है? केसी चड्डा, ठीक है, remember that also. Father of genetics कौन है? कौन है? मेंडल, आपको पता ही होगा, ठीक है। Other than that if you see father of genetic engineering very important Paul Berg, and if you see overall around the globe who is the father of green revolution? Norman Borlaug, ठीक है। इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर एम एस स्वामीनाथन है, ठीक है। Then father of golden rice Ingo Potrykus. Golden rice क्यों होता है गोल्डन कलर इसका? Can anybody tell? Father of golden rice, golden rice का कलर येलो होता है। येलो क्यों होता है गोल्डन राइस का colour? Because of which element present? Beta carotene. Beta carotene क्या होता है? Precursor of vitamin A. Vitamin A precursor golden rice में डालने की वजह से क्या होता है? It's nothing but when small children when they consume the golden rice, फिर उनको विटामिन ए की डिफिशियंसी डिसीजेस नहीं होते रिलेटेड टू आईज, ठीक है। Father of hybrid hybrid rice कौन है? युआन लॉन्ग पिंग, ठीक है। C T Patel is the father of hybrid cotton, ये याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Father of Indian rust K C Mehta and Indian plant pathology के फादर है ई जे बटलर, ठीक है। Now next.
BP Pal, father of Indian plant breeding, बहुत ही ज्यादा important. R Mishra, father of Indian ecology, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें, yes, father of mycology and microbiology, very very important, Leeuwenhoek and Micheli. So ये भी आप पढ़ सकते हो, आई विल अपलोड दिस, ठीक है। इसके बाद various other names are also there related to, तो यहां पर father of nitrogen fixation Winogradsky, ठीक है। Father of plant physiology who is the father, Stephen Hales, ठीक है। तो ये पूरा आप लिस्ट पढ़ लीजिएगा, it is very very important. Soil science का फादर अगर हम देखते हैं, it is Russian Russian agronomy agronomist and soil scientist Dokuchaev, ठीक है। इसके बाद Carolus Linnaeus, father of taxonomy, ये भी आपको पता होना चाहिए, very very important. Verghese Kurien, father of white revolution और ऑपरेशन फ्लड, ठीक है। Hybrid rice in India, yes, Aristotle अगर हम देखें, फादर ऑफ जूलॉजी भी अरिस्टोटल है। जेथ्रो टल बहुत ही ज्यादा important, father of tillage and weed, weed sciences के फादर कौन है, जेथ्रो टल, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। Now now let's talk about milk. जब हम मिल्क की बात करते हैं, milk has component of fat and solid non fat. अब ये न जाने क्यों, this is very very important from AFO point of view. AFO बहुत इसको, एएफओ एग्जाम में बहुत इसको पूछा जाता है, ठीक है। IBPS has been obsessed with this, ठीक है। फैट में total fat and associated substance होते हैं। टोटल फैट को आप फिर से डिफरेंशिएट करोगे several several glycer glycer glycerides and phospholipids. फिर टोटल फैट को cholesterol, carotene, vitamin A, D, ये सारी चीजें भी उसमें आ जाएंगी टोटल फैट में। नॉन सॉलिड, ये जो सॉलिड नॉन फैट, ठीक है, या फिर नॉन फैट सॉलिड जो हम कहते हैं, it has lactose, nitrogenous, mineral water and other constituents. ये जो नाइट्रोजिनियस पार्ट है, it is then divided into protein part and non protein nitrogen, ठीक है। Now average composition of milk in different mammals has been given. इसमें ये क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताता हूं। First is fat percentage, second is SNF, protein solids and your lactose. It is very very important, ठीक है। तो पहले देखते हैं ह्यूमन। ह्यूमन में 3.57 फैट होता है, प्रोटीन सॉलिड 1.6 होता है, एसएनएफ 8.82 होता है, मतलब सॉलिड नॉट फैट्स, मतलब ये जो न्यूट्रिएंट कंपोनेंट होता है वो 8.82 होता है। काउ में देखो कितना होता है, प्रोटीन 3.58, फैट 4.14 एंड एसएनएफ अगर आप देखते हो 9.25। बफेलो में अगर आप देखते हो 9.86 आपका एसएनएफ होता है, 3.60 आपका प्रोटीन सॉलिड होता है, फैट होता है 7.38। गोट अगर आप देखते हो 3.52 प्रोटीन सॉलिड, 7.75 एसएनएफ। शीप का होता है एसएनएफ 11.39।
प्रोटीन सॉलिड होता है 5.23, फैट होता है 7.9। सिमिलरली अगर आप सारे एनिमल्स का देखोगे, हाईएस्ट एसएनएफ किसका है? आपका है शीप का, ठीक है। अब अगर आप शीप छोड़ के देखो तो किसका एसएनएफ ज्यादा है? काउ और बफेलो में किसका ज्यादा होता है? काउ का, बफेलो का ज्यादा होता है। Now this you have to remember, exam में ये बार बार पूछी जाती है। This is one of the most important repeated question in NABARD, in AFO and all the ADOs. ठीक है, I don't know what IBPS is obsessed with this milk, but still it is always asked. Next is milk protein का अगर आप composition, again now protein composition in milk अगर आप देखोगे, माइनर प्रोटीन एंड एंजाइम्स होते हैं मिल्क में, एंड दिस uh, जो मेन प्रोटीन होता है मिल्क में, it is further divided into caseins and whey proteins. तो बहुत सारे लोग जो जिम करते हैं उनको पता होगा, casein is also a milk part of the milk part and most importantly a protein part of the milk and whey protein also. ठीक है, तो कैसीन में क्या होता है, 60% अल्फा कैसीन्स होते हैं, ठीक है, beta caseins 25 to 35% and gamma 3 to 7%। जब वे प्रोटीन की हम बात करते हैं, 14 टू 24% आपका वे प्रोटीन होता है। सपोज आपके पास मिल्क है और उस मिल्क से आपने पनीर बनाया, ठीक है, तो जो पानी बचता है ना उसी को हम क्या कहते हैं, वे कहते हैं, ठीक है। तो beta lactoglobulin 7 to 12%, alpha lacto lactalbumin 2 to 5%, immunoglobulins कितने होते हैं मिल्क में, इम्यूनोग्लोबिन्स होते हैं 1.3 टू 2.7%, ब्लड सेरम होता है 0.7 टू 1.3%। तो ये चीजें आपको याद रखनी पड़ेंगी, it can be also asked. Now comes the next question related to milk which is very very important, और वो क्या है, सिंपल स्पेसिफिक ग्रेविटी पूछी जाती है, ठीक है, स्पेसिफिक ग्रेविटी। तो काउ की स्पेसिफिक ग्रेविटी देखो कितनी है, 1.018 टू 1.036। स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ बफेलो कितनी है, 1.018 टू 1.038। डेंसिटी ऑफ द मिल्क कितना होता है, varies from 0 1.027 to 1.033 at 20 degree Celsius. Viscosity of whole milk कितना होता है, 25 degree Celsius in about 2.0 CP। Surface tension होता है 59 per centimetre. Freezing point of cow and buffalo milk is minus 0.512 to 0.572 degree Celsius and boiling point होता है 100.17 डिग्री सेल्सियस। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपके फॉर एग्जांपल AFO 2019 में स्पेसिफिक ग्रेविटी मिल्क की पूछी गई है, so this becomes important. Now animal terminologies, again ये है आईबीपीएस का दूसरा obsession. What is this obsession about? कि मुझे पूछना है that who is the adult female in sheep, ewe कहते हैं। मुझे पूछना है who is the young female in your pig, gilt कहते हैं उसको। सो, ये table you just have to download free of cost, 1 mark है आपका यहाँ पर, ठीक है। I don't know what is wrong with agricultural exams but they are so obsessed with this terms, ठीक है। तो स्पेशीज यहाँ पर है, यहाँ पर सारे एनिमल्स है, ठीक है। So bovine, ovine, caprine, swine and equine, ठीक है, ये आपकी स्पीशीज हो गई। अब बात करते हैं ग्रुप कैटल का ग्रुप को हर्ड कहते हैं, बफेलो को भी हर्ड कहते हैं, शीप को फ्लॉक कहते हैं, गोट को फ्लॉक कहते हैं या फिर बैंड कहते हैं, पिग को कभी भी स्टॉक कहते हैं, हॉर्स को कभी भी पैक कहते हैं, पिग को कभी कभार ड्रोव भी कहते हैं, ठीक है, ग्रुप को। अडल्ट मेल जो होता है कैटल में उसको बुल कहते हैं, बफेलो में उसको बफेलो बुल कहते हैं, शीप में उसको रैम नहीं तो ट्यूब कहते हैं, गोट में उसको बक कहते हैं, पिग में उसको बोर कहते हैं, हॉर्स में उसको स्टैलियन कहते हैं, ठीक है। देन अडल्ट फीमेल जब बात करते हैं कैटल में उसको काउ कहते हैं, बफेलो में उसको शी बफेलो कहते हैं, शीप में उसको ईव कहते हैं, गोट में doe, pig, sow, horse, mare. Okay, then young male, it is in cattle bull calf, in buffalo it is buffalo bull calf, in sheep it is ram lamb और ट्यूप लैम्ब, लैम्ब यंग वंस होता है और वो भी मेल। गोट में बकलिंग नहीं तो मेल किड कहते हैं उसको, पिग में उसको बोरलिंग कहते हैं एंड हॉर्स कोल्ट कहते हैं। इस तरह से you have to anyways remember. There is one more box which you can add here, that is castrated male, ठीक है। अब ये आपका होमवर्क रहेगा। कैस्ट्रेटेड मेल को कैटल में क्या कहते हैं, बफेलो में क्या कहते हैं, शीप, गोट, पिग, हॉर्स में क्या कहते हैं वो भी हमको पता होना चाहिए। This is very very important. आगे बढ़ते हैं। Yes, it has been given, देखो हमने दिया है ऑलरेडी। कैस्ट्रेटेड मेल को काव में कहते हैं बुलक नहीं तो टीर, बफेलो में कहते हैं बफेलो बुलक, आपके शीप में कहते हैं उसको वेदर नहीं तो वेडर, आपके गोट में उसको कहते हैं कैस्ट्रेटेड गोट, पिग में कहते हैं हॉग नहीं तो स्टैग नहीं तो एरो, एंड हॉर्स में उसको गेल्डिंग नहीं तो जेल्ड कहते हैं। This is very very important. Then sterilised female, हर एक सेक्शन में काउ, बफेलो, ठीक है, your sheep, goat, pig and your horse. Female with its offspring. Parturition को क्या कहते हैं? काउ के काविंग कहते हैं, बफेलो के काविंग ही कहते हैं। जो शीप होती है उसको लैम्बिंग कहते हैं, जो गोट होती है उसको किडिंग कहते हैं। For pig it is called as farrowing and for house for horses it is called as foaling, ठीक है। Mating in your cow, buffalo and goat it is called as serving. In sheep it is called as tupping, in pigs it is called as coupling and in horse it is called as covering. Okay, very very important, you have to remember. One shot, see, one table we made and there is very high chance that 1-2 marks we can get from it. Now comes the act of giving birth in different animals. तो हमने तो देख ही लिया, चिकन को कभी भी हैचिंग कहेंगे उसके, डक को भी हैचिंग कहेंगे, गोट के इसको किडिंग कहेंगे, sheep lambing, pig farrowing and donkey and horse foaling, ठीक है। Oestrus cycle, now let us talk about oestrus cycle. कभी भी चार आप स्टेजेस में डिवाइड कर सकते हो। Oestrus that is the day zero of the cycle, then is metaestrus.
second to fourth day, diestrus fifth to seventeenth day and proestrus seventeen to twenty day. ठीक है, you can read about the estrus cycle. आप जो भी स्टैटिक पढ़ रहे हो तब ईस्ट्रस साइकिल जरूर पढ़ लेना। ठीक है, this cycle is nothing but ये आपका estrus cycle, it's related to your development of the ovary, okay, and development of ovary के बाद उसका फर्टिलाइजेशन होता है कि नहीं, एंड अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, if the fertilization is not possible, then that of course ovary gets eliminated through menstrual phase. तो ये आपकी टोटल ईस्ट्रस साइकिल होती है। You can read more about it. What is important for this revision session is कि आपका ईस्ट्रस साइकिल, ओस्ट्रस साइकिल पीरियड कितना होता है। Now this table again IBPS is as well as NABARD is as well as other agricultural radio exams are obsessed with. क्या है ये? Animal, age of puberty, gestation period कितना होता है, oestrus cycle in days and heat period. ठीक है, heat period, heat period, what is heat period? It is nothing but a duration in which any animal, the female और male, those are ready for mating. ठीक है, और those are at the those are at that stage that they are ready for mating or doing reproduction. Cow में age of puberty puberty 24 to 30 months होता है, बफेलो में 28 to 30, शीप में 19 to 14, गोट में 8 to 10, कैमल में 36 to 48 and swine में 8 to 10. Now I recommend you इस मंथ्स को आप वीक्स में भी याद रखो, ठीक है, because don't make it confusion, we don't have any like we cannot anticipate कि एग्जाम में वीक में पूछेंगे कि मंथ में, ठीक है, so that is why keep it handy. Gestation period days में ही पूछा जाता है कभी भी, ठीक है, तो वहां पर आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, और अगर पूछा भी वीक्स में तो कन्वर्ट कर लेना। तो गेस्टेशन पीरियड आप देखोगे 285 for cow, buffalo 310, sheep 145 to 150, goat 150 to 152, camel 391 and swine 141. Oestrus cycle देखो 21 for cow, 21 for buffalo, 15 to 18 for sheep, goat 20, camel 10 and swine 21. And heat period भी यहाँ पर यहाँ पर आपको दिया गया है। पूरा का पूरा रट लो, please please read it for your understanding. Again incubation period, chromosome number and age at sexual maturity has been given for your poultry now. Chick, uh, chicken, duck, turkey and ostrich. So here incubation period is 21 for chicken, for duck it is more 28, for turkey it is 28 only, for ostrich it is more, it's twice almost 42. ठीक है।
क्रोमोसोम नंबर आप देख सकते हो, चिकन में 39 होते हैं, डक में 40, टर्की में 40 और ऑस्ट्रिच में भी 40। Sexual maturity in weeks 18 to 20 for chicken. Now chicken का मोस्टली पोल्ट्री का अगर कोई भी question comes in terms of numbers and days, it will be always asked in weeks. अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे तो डक का होता है 28 टू 30, टर्की का होता है 28 टू 30 एंड ऑस्ट्रिच का होता है 52। Now comes the difference between indigenous cow and exotic cow. This is not that important, but definitely you can read it. Uh, तो almost most of the important parts we have covered. Now after doing this, एक बार मेन चीज पे जाते हैं for which all you are waiting for. आप सारे लोग जिस चीज के लिए वेट कर रहे हो उसके बारे में अभी डिस्कस करते हैं। बहुत सारे टेबल के थ्रू हमने स्टडी किया। Now we come at a very important table that as I told you related to crops. So I hope that this is visible, ठीक है। तो या अब शायद से विजिबल है। तो पहले हम देखेंगे just example to understand this sheet. मैं पूरी की पूरी शीट आपको नहीं पढ़ाऊंगा यहाँ पर, but I just give you an hope और आइडिया कि what is this. Already this has been given for the paid students, ठीक है। सो दैट इज वाई ये जो हमारे नोट्स होते हैं वो इजीली अवेलेबल नहीं होते, it is only for the paid students, ठीक है। So this we are trying to show you. इसी तरह से आप कर सकते हो। अभी मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ ये, why I am showing this to you, so that you can also make in the similar fashion. So look at it, crop origin, edible part, botanical name and family, soil, climate, varieties, propagation method, seed rate, fertilizer dose, harvesting, yield, pest, diseases, physiological disorder and maturity index. हम सबको पता है ये हमने किया है। And the first crop which we are talking about, chilli. Now मैंने यहाँ पर सारे कोई भी रैंडम क्रॉप यूज नहीं किया है। For example red gram, red gram के ऊपर किसी भी एग्रीकल्चर एग्जाम में ज्यादा क्वेश्चंस नहीं है, ठीक है। So there are some crops which are very very important और खास करके ये हॉर्टिकल्चरल क्रॉप्स होते हैं। First we are talking about chilli. Chilli की ओरिजिन मेक्सिको से है और चिली एक फ्रूट है, ठीक है। एडिबल सॉरी चिली का जो एडिबल पार्ट होता है वो फ्रूट है, ठीक है। सो चिली का edible part it is a fruit. जो रेड कलर की चिली आती है that's a fruit only, right. Botanical name देखो, कैप्सिकम एनम, ठीक है। फैमिली क्या है, सोलेनेशी, ठीक है, फैमिली है Solanaceae. Soil fertile, sandy, loamy, pH six to eight. Climate है वार्म, ह्यूमिड, टेम्परेट, ठीक है। वैरायटीज अगर हम बात करें, अराका गगन, अराका तन्वी, अराका सानवी, पूसा ज्वाला, अग्निरेखा, Pusa Sadabahar etcetera. Propagation method vegetative नहीं है कोई भी, सीड के थ्रू होता है। सीड रेट अगर हम बात करें वन केजी पर वन हेक्टेयर, हाइब्रिड्स के लिए 200 टू 250 ग्राम्स पर हेक्टेयर और नर्सरी एरिया होता है आपका 100 स्क्वायर मीटर पर हेक्टेयर। सारी स्पेसिंग वगैरह पता लगा। फर्टिलाइजर अगर हम देखोगे तो farm yard manure 25 ton per hectare use किया जाता है। NPK ratio requirement is 30 60 30 KG per hectare. Harvesting देखोगे 75 डेज में हो जाएगी आपकी।
Yield अगर देखोगे तो 2 to 3 tons per hectare of a dry pod and 10 to 15 of green chillies. Pest की बात करें तो चिलीज के लिए सबसे पोटेंशियल आपका पेस्ट होता है थ्रिप्स। डिसीजेस की बात करें तो एंथ्रेनकोस, ठीक है, एंथ्रेन, एंथ्रेक्नोज, लीफ कर्ल, ठीक है। देन थ्रिप्स की वजह से होता है ये mosaic disease, for example chilli mosaic virus, ये भी आपको अटैक करता है चिली के ऊपर। एफिड्स की वजह से येलो मुरेनाई माइट भी इसके ऊपर अटैक करता है। फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर्स की बात करें तो bottom end rot disease and frog eye rot disease, ये आपका होता है फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर्स में। मैच्योरिटी इंडेक्स की बात करें तो harvested in 2 stages, green in colour and dry chilli when red in colour. So this is the whole your notes which have been given. अगर आप इसको ठीक से देखोगे सो फर्स्ट वी आर, हमने अभी देखा चिली के बारे में, राइट। सिमिलरली मैंगो के बारे में दिया गया है, देन बनाना के बारे में दिया गया है। Mango and banana these are the two crops जिनके ऊपर 4 बार IBPS AFO ने 2012 से क्वेश्चंस पूछे, तो आपको समझा ही होगा which which crops I have covered. Then sapota यानी चीकू, पपया के बारे में, गुआवा के बारे में। पपया तो आपका रिसेंट 2021 में क्वेश्चन आया पपया के related, right. Then comes guava, then comes acid lime, then comes sweet orange, mandarin के बारे में, ग्रेप के बारे में, ठीक है, पाइनएप्पल के बारे में, पोमोग्रेनेट, बेर के बारे में, ठीक है, जामुन के बारे में, ठीक है, टोमेटो, देन ब्रिंजल के बारे में, ओकरा के बारे में, as I told you okra is very important for this year also, onion के बारे में, कुकुम्बर के बारे में, okay. And in this way we end this sheet. So overall इस शीट में सब कुछ है what you want, okay. Of course इसमें हमें फील्ड क्रॉप्स भी ऐड करने होंगे, but right now almost 20-25 crops have been covered here, which are very important for your AFO exam. So with this we end our revision session. Thank you very much, and I hope that within through all of these tables हमने इतना ज्यादा रिवाइज किया होगा that you got an idea कि अब मुझे करना क्या है लास्ट के कुछ दिनों में। लास्ट के कुछ दिनों में बुक्स वगैरह पढ़ने से कुछ नहीं होगा, आपको ऐसे ही रिवीजन करना होगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लो, उनका imagine through table point of view. अगर आप किसी भी एनिमल की ब्रीड अगर स्टडी कर रहे हो, काउ की ब्रीड ब्रीड स्टडी कर रहे हो, yes okay, I am studying cow, I am studying breeds of cow, I am studying all the breeds of cow, I am studying all the features, all the characteristics, their location. And now as I am studying cow, let me study about cow's estrus cycle also, let me study its gestation period also, let me study uh, what are the different names of a cow at different different growth stages. ये सारी चीजें मुझे करनी पड़ेंगी। This is what an multi dimensional approach is, और अभी हमने वही किया, ठीक है। Thank you very much, see you next time.